चार जून के बाद क्या होगा share market का रुख? क्या होगा अगर करंट रूलिंग पार्टी जीती तो? क्या होगा अगर अपोजिशन की पार्टी जीतेगी तो? आइए जानते हैं। Hello friends, welcome you all to our channel let's start financing. To jsa ki aap sbhi jante h ki desh m election ka mahol hai aur har party is election ko jeetne k liye apni edi choti ka jor laga rahi hai. Election m kaun si party jeetegi iska ek kafi bda impact hamare share market par to padna hi hai. To aise m har insaan jo kisi bhi trh se share market se juda hua hai, chahe wo active trader ho ya phir passive trader, वो ये जानना चाहता है कि election के बाद share market में क्या बवाल मचेगा। तो हमारी इस वीडियो में हम बिना किसी टिपिकल कैलकुलेशन के बहुत ही सिंपल और इजी लैंग्वेज में आपको बताएंगे कि 2024 के election share market को कैसे इंपैक्ट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कोई भी डिटेल या एनालिसिस प्रेजेंट करने से पहले मैं आपको एक बात जरूर बताना चाहूंगी कि मैं या हमारा चैनल किसी भी पार्टी का प्रमोशन या डिमोशन नहीं कर रहे हैं। market रिसर्च और इलेक्शंस के पास्ट इंपैक्ट्स को एनालाइज करके हम आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं। तो किसी भी इन्वेस्टमेंट को करने से पहले एक बार अपनी रिसर्च जरूर कर लें। तो jsa ki apko पता ही होगा कि election के टाइम पर market में बहुत ज्यादा उतार चढ़ाव होता है। ये बदलाव जनरली election रिजल्ट आने से एक महीना पहले और election रिजल्ट आने के जस्ट बाद ज्यादा तेजी से होता है। Election के मंथ में market थोड़ा सा ठहरा रहता है। इस बार stock market का बदलाव ज्यादा तेज इसलिए होगा क्योंकि इस बार India एंड यूएस दोनों कंट्रीज में election हैं और ऐसा 20 साल में सिर्फ एक बार होता है। तो यूएस के election तो market को इम्पैक्ट करेंगे ही, लेकिन India की गवर्नमेंट का क्या इम्पैक्ट रहेगा वो समझते हैं। India की करंट रूलिंग पार्टी यानी bjp के अब तक के समय में सबसे ज्यादा काम railway, steel, green energy and infrastructure development के फील्ड में हुआ है। इस फील्ड की कंपनीज के स्टॉक्स को अगर आप एनालाइज करें तो आप देखेंगे कि पिछले 10 साल में इनके रिटर्न्स में कितना ज्यादा उछाल आया है। फॉर एग्जाम्पल आरवीएनएल जो रेलवे सेक्टर की कंपनी है, 2019 में इसका शेयर सिर्फ 25.60 रुपए का था और वो आज दो सौ निन्यानवे रुपीस का हो चुका है, यानी ग्यारह सौ छियानवे परसेंट के रिटर्न्स इन फाइव ईयर्स। तो अगर करंट पार्टी दोबारा से सत्ता में आती है तो इन कंपनीज के स्टॉक्स डेफिनेटली ऊपर जाएंगे। इनमें कुछ एग्जाम्पल्स हैं IRFC, RVNL, infrastructure related companies, steel related companies and electronics related companies. In companies के स्टॉक्स डेफिनेटली हाई रिटर्न्स देंगे। इसके अलावा bjp गवर्नमेंट का फोकस ग्रीन एनर्जी की तरफ बहुत ज्यादा है, तो ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड कंपनीज के स्टॉक्स के रिटर्न्स भी आसमानों को छूने वाले हैं। तो अगर आपको लगता है कि bjp वापस से सत्ता में आएगी और आपने अभी तक इन कंपनीज के स्टॉक्स नहीं खरीदे हैं या फिर आप इनके स्टॉक्स को और ज्यादा खरीदना चाहते हैं तो 4 जून से पहले इनको खरीद लें। इन स्टॉक्स को खरीदने का एक और बड़ा रीजन ये भी है कि prime minister narendramodi and home minister Amit Shah ji ने इनडायरेक्टली ये हिंट दिया हुआ है कि अगर वो जीते तो इन कंपनीज के स्टॉक्स बहुत ऊपर जाने वाले हैं। तो इनको अभी से खरीद कर कुछ टाइम होल्ड करने के बाद जब आप इनको सेल करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट। तो ये तो बात हो गई कि अगर करंट पार्टी सत्ता में आती है तो उसकी, लेकिन क्या होगा कि अगर करंट पार्टी हार जाती है तो उस चीज का stock market पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, चलिए समझते हैं। लेकिन उससे पहले अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके एलएसएफ की फैमिली से जुड़ना ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए election के रिजल्ट आते ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो लाने वाले हैं। तो election के बाद newly elected government new and final budget for year 2024 to 25 पेश करेगी। अब अगर अपोजिशन की सरकार आती है तो वो गवर्नमेंट स्कीम्स और प्लान्स में डेफिनेटली चेंजेस करेगी। इसके अलावा वो इन्वेस्टमेंट परसेंटेजेस एंड सेक्टर्स में भी चेंजेस कर सकती है, जिस वजह से election के बाद market गिरने की संभावना है। लेकिन अगर हम पास के इलेक्शंस और उनके इम्पैक्ट्स को एनालाइज करें तो सरकार बदलने के बाद market की ये गिरावट बहुत ज्यादा लंबे समय तक नहीं रहती। हाँ, शुरुआत में market गिरेगा, लेकिन कुछ टाइम बाद market वापस से रिकवर भी करने लगेगा। तो election के रिजल्ट आने के बाद आपको अपने इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को दोबारा से एनालाइज करना है और उनको लॉन्ग टर्म के बेसिस पर इवेल्युएट करना है। अगर लॉन्ग टर्म में आपकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी सेटिस्फैक्टरीली परफॉर्म करती हुई दिख रही है तो तो भाई मजे ही मजे, वरना फिर आपको अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को market कंडीशंस के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना पड़ेगा। एक बात का ध्यान जरूर रखिएगा कि अगर अपोजिशन की पार्टी आती है और market गिरता है तो एकदम से अपना पेशेंस नहीं खोना है। ये नहीं सोचना है कि हाय मैं लुट गया, मैं बर्बाद हो गया, क्योंकि बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि कुछ समय बाद market वापस से रिकवर करेगा और पहले से भी बेटर रिटर्न्स देगा। अब अगर आपको लगता है कि अपोजिशन की पार्टी जीतने वाली है तो आप उनके मैनिफेस्टो को स्टडी करके पता लगा सकते हो कि उनके टाइम में कौन से स्टॉक्स ऊपर जाएंगे। जैसे कि Congress पार्टी राजस्थान के कैशलेस इंश्योरेंस मॉडल को इंप्लीमेंट करना चाहती है, तो आप इससे रिलेटेड कंपनीज के स्टॉक्स को देख सकते हो। इसके अलावा Congress पार्टी रीन्यूएबल एनर्जी के फील्ड पर भी कंसंट्रेट करेगी, तो आप उस सेक्टर के स्टॉक्स को भी परचेज कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो हम पोस्ट करेंगे election रिजल्ट वाले दिन, जिसमें हम आपको और डिटेल में बताएंगे कि आप किस स्टॉक में अभी भी पैसा लगाकर लाखों का प्रॉफिट कमा सकते हो। इसलिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो अगर पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर जरूर कर दें। अगर कोई भी क्वेश्चन या डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दें, हम आपकी क्वेरी सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक कीप लर्निंग कीप अर्निंग।